नमस्कार, hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। अगर आप भी H P L T TET, L T commission या pgt hindi commission की तैयारियां कर रहे हैं तो ये जो प्रश्नोत्तरी की सीरीज़ है आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस प्रश्नोत्तरी में हमने हिंदी साहित्य के उन चुनिंदा प्रश्नों को रखा है जो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण और उपयोगी साबित होने वाले हैं। तो अगर आपने अभी तक हमारे पहले के जो टेन पार्ट्स हैं वो नहीं देखे हैं तो आप एक बार जो है प्लेलिस्ट में जाके उन सभी दस पार्ट्स के क्वेश्चंस को भी देख सकते हैं। वहां पर आपको लगभग दो सौ से ज़्यादा प्रश्न मिल जाएंगे और पुरानी वीडियोस में भी हमने LT TET, LT commission के लेकर के बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं, तो आप उसको भी देख सकते हैं। आज का हमारा ये ग्यारहवां पार्ट रहेगा। हालांकि इसमें लगभग सौ क्वेश्चन है इस, इस पीडीएफ में, लेकिन आज हम इसमें थर्टी क्वेश्चन डिस्कस करेंगे और बाकी इसके आगे ही चलता रहेगा। तो मैं सबसे पहले इस लेक्चर को शुरू करने से पहले अपने YouTube के उन सब्सक्राइबर्स का, व्यूअर्स का शुक्रिया अदा करता हूं जिन्होंने मुझे कहा था, अपना फीडबैक दिया था कि सर थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन आप थोड़ा सा आराम से कीजिए तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए, पहले तो आपको बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने कमेंट किया, हमारी वीडियो पर अपना सुझाव दिया, बहुत बहुत thank you आपका। और मैं बाकी लोगों से भी ये उम्मीद करता हूँ कि अगर आपको हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि आपके लिए हम इस तरीके का बेहतर कंटेंट जो है वो हमेशा लाते रहते हैं। नहीं तो हम आपको दोबारा मिलेंगे यूं ही स्क्रॉल करते हुए तुक्के से। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। हमारा आज का जो पहला प्रश्न है वो क्या है, तो यहां पर देखिए पहला प्रश्न है, राजस्थानी हिंदी के अंतर्गत न आने वाली बोली कौन सी है। देखिए बोली से संबंधित प्रश्न जो है वो जरूर पूछा जाता है, तो यहां पर जो सही आंसर इसका हो जाना चाहिए वो कौन सा था, वो था आपका बघेली। बघेली किसके अंतर्गत आता है? बघेली आता है हमारा जो पूर्वी हिंदी के अंतर्गत ये एक महत्वपूर्ण बोली है। और इसको याद रखने की ट्रिक मैंने पहले ही आपको वीडियो में बता दी थी कि पूर्वी हिंदी के अंतर्गत जो आने वाली तीन बोलियां हैं, अवधी, बघेली, छत्तीसगढ़ी, ए बी सी, इस तरीके से आप इनको याद रख सकते हैं। ए से अवधी, बी से बघेली, सी से छत्तीसगढ़ी। इसके अलावा यहां पर मालवी, इसको हम किस नाम से जानते हैं देखना, जो दक्षिणी राजस्थानी के नाम से भी जानते हैं। और जो मारवाड़ी है ये पश्चिमी राजस्थानी के नाम से जानी जाती है, और मेवाती जो है ये उत्तरी राजस्थानी के नाम से जानी जाती है। इसमें एक महत्वपूर्ण बोली बच जाती है देखना यहां पर, जो है हमारी पूर्वी राजस्थानी, जिसको हम क्या कहते हैं, जयपुरी या ढूंढानी के नाम से भी जाना जाता है। अगर हम बात करते हैं संपूर्ण राजस्थानी हिंदी की, तो राजस्थानी हिंदी को हम ट वर्ग बहुला बोली भी कहते हैं। ये चीज भी आपको यहां पर याद रख लेना है। हमारी कुल कितनी उपभाषाएं हैं ये भी आपको कमेंट सेक्शन में जाकर बताना है, क्योंकि भाषा, उपभाषा और बोलियों से संबंधित और अपभ्रंशों से संबंधित जो प्रश्न है ये जरूर पूछा जाता है। तो इसलिए आपको यहां पर जरूर ध्यान रख लेना है कि ये वाला टॉपिक जो है न सिर्फ LT TET, LT commission, बल्कि अगर आप यूजीसी नेट और पीजीटी हिंदी के एग्जाम की तैयारियां भी कर रहे हैं तो भी आपके लिए भाषा और बोलियों वाला ये चैप्टर जो है वो बहुत ही ज़्यादा जरूरी हो जाता है। हमारा अगला प्रश्न है, आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा कौन सी है?
तो देखिए ये प्रश्न भी बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। हर एक परीक्षा में आठवीं अनुसूची आठवीं अनुसूची से संबंधित प्रश्न जरूर पूछा जाता है। इसको याद रखने की भी सिंपल सी ट्रिक्स हैं, किस तरीके से हम 22 के 22 भाषाओं को बहुत ही आसानी के साथ याद रख सकते हैं, वो अब अभी हम इस प्रश्न को सॉल्व करते करते ही जानेंगे। तो यहाँ पर देखिए, जो भी यहाँ पर ये आपकी बोलियां हैं या जो आठवीं अनुसूची में शामिल भाषाएं हैं, उसमें से कौन सी है? इसमें आपकी मणिपुरी जो है ये आठवीं अनुसूची में शामिल है, जबकि भोजपुरी और द्रविड़ी ये हमारी भाषाएं इसमें नहीं है शामिल। अब टोटल कितनी है? 22 भाषाएं हैं। इनको याद रखने की सिंपल सी ट्रिक कैसे आप याद रख सकते हैं कि हमारी आठवीं अनुसूची में शामिल कौन-कौन सी भाषाएं हैं। तो पहले हम याद करेंगे इसको सिंधी से, क्योंकि मूल संविधान में टोटल कितनी थी? 14 थी। अब अगर इस तरीके से आपको लगता है कि ये ट्रिक ट्रिक अच्छी है तो आप इसको बहुत ही आसानी से याद रख सकते हैं। अगर आपको लगता है कि आपने कुछ अलग तरीके से याद किया हुआ तो आप बिल्कुल वैसे ही याद रखिए, क्योंकि इस तरीके से याद रखना आपके लिए अगर मुश्किल लग रहा है तो आप अपनी ट्रिक से ही याद रखिए 22 की 22 भाषाओं को। हम सब जानते हैं, देखिए 14 थी हमारी मूल संविधान में भाषाएं जब बना, लेकिन पंद्रहवीं जो जो भाषा इसमें जुड़ी वो थी सिंधी। इसको आपने याद रख लेना है, सिंधी जो है ये पंद्रहवीं बनी। इसके बाद अगली जो बनी देखिए नेक्स्ट जो रहा हमारे पास, जो तीन नई भाषाएं जुड़ी, जो आपका उन्नीस सौ बयानवे संविधान संशोधन, उन्नीस सौ बयानवे में जो संविधान संशोधन हुआ उसमें क्या है, उसमें तीन नई भाषाओं को जोड़ा गया और ये संख्या कितनी हुई, 18 हुई। और उन तीन नई भाषाओं को जोड़ने के लिए इसमें क्या मिलाया गया, नमक। इसको याद रखने की ट्रिक है सिंपली सी, नमक। न से नेपाली, म से मणिपुरी और क से कोंकणी। इस तरीके से आपने याद रख लेना है नमक, न से नेपाली, म से मणिपुरी और क से कोंकणी। तो कितनी हो गई, ये हो गई अब 18। अब 2003 में क्या हुआ, एक बार फिर से संविधान संशोधन, अगला संविधान संशोधन हुआ, ठीक है। उसमें क्या हुआ, उसमें हमारी चार और नई भाषाओं को जोड़ा गया और ये संख्या जा पहुंची 22 पर। अब यहां पर नमक था, इस चार भाषाओं को याद रखने के लिए हम ट्रिक रखते हैं अपना के ये वाली बोडमास। अब इसमें देखिए क्या है, बो से बोडो हो जाएगी, ड से डोगरी हो जाएगी, माँ से मैथिली और स से संथाली। तो इस तरीके से आप देखेंगे कि बोडमास से आपको चार नई भाषाएं मिल गई, बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली, और ये संख्या जा पहुंची 22 तक। अब हमारे पास कितनी हुई देखिए, सिंधी, नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, चार ये हो गई और चार हमारी बोडमास फॉर्मूले के अंतर्गत आती हैं। तो ये कौन-कौन सी थी, ये आपने यहाँ पर समस्त जो भाषाएं हैं वो देख ली। तो कुल हमारे पास हो गई जो कितनी रही ये, ये थी आपकी चार, आठ। अब चौदह भाषाएं बच जाती हैं, उनको याद रखने की सिंपल सी ट्रिक कैसे है देखिए। अब सबसे पहले हमने देखना है इसमें चार जो प्रमुख थी जो द्रविड़ परिवार की आती है, देखना इसको भी कई बार पूछा जाता है कि द्रविड़ परिवार के अंतर्गत कौन सी आपकी भाषाएं आती हैं। तो यहां पर आपको याद रख लेना है तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़। तो पहले हमने कितनी देखी, हमने आठ देखी और चार हमारे सामने और आ गई, और ये आठ चार कितना हो गया, बाईस हो गया। मतलब जो द्रविड़न थी ये कितनी हो गई, चार और आ गई, तो ये हो गया आठ और चार बारह। इसके बाद हमारे पास बचती हैं दस। अब हमने कैसे याद रख लेना है, हिंदी के आसपास की जो है देखिए, एक है हमारे पास हिंदी, उर्दू, पंजाबी, ठीक है, इसके अलावा गुजराती, मराठी और हिंदी की जननी संस्कृत। और इस तरीके से आप देखेंगे बारह, एक तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, और ये जो अट्ठारह क्या है हमारी भाषाएं आ गई। तो हिंदी के आसपास की जो भी भाषाएं रही देखिए वो ये हो गई, और ये कितनी हो गई, अट्ठारह हो गई। अब हमारे पास बचती हैं चार, तो जो अन्य चार बचती हैं देखिए वो कौन कौन सी है, असमिया, उड़िया, बांग्ला, दैट्स इट. ये आपकी हो गई अठारह तीन इक्कीस। और एक हमारे सबसे ऊपरी जो हमारा ये राज्य है देखिए कश्मीर की कश्मीरी। तो इस तरीके से आपको ये बाईस की बाईस जो है वो याद हो जाएंगी। बहुत ही आसान और बहुत ही सिंपल तरीका है इस तरीके से याद रखने। क्षेत्र के आधार पर रखिए या फिर आप जो है पारिवारिक आधार पर इनको रखिए, कैसे भी करके आप इसको याद रख सकते हैं। लेकिन जहां तक मुझे लगा कि ये वाला तरीका एक सही तरीका हो सकता है इसको समझने का, कि पहले संविधान में हम सब लोग देखते हैं कि चौदह थी, वहां तक याद अगर हैं या नहीं है वो बाद की बात है, लेकिन पहले सिंधी, सिंधी के बाद नमक, नमक का मतलब है नेपाली, मणिपुरी, कोंकणी, बोडमास का मतलब है बोडो, डोगरी, मैथिली और संथाली। इसके अलावा हिंदी, उर्दू, संस्कृत, पंजाबी एंड एक और थी आपकी गुजराती, मराठी, ये हो जाएंगी। फिर आपका देखिए तमिल, तेलुगु, मलयालम, कन्नड़, असमिया, उड़िया, बंगला और कश्मीरी, और इस तरीके ये से सारी की सारी आपको बहुत ही ईजी में याद हो जाएंगी। आई होप आपने अभी जो भी बाईस भाषाएं हैं वो सही तरीके से समझ ली होंगी। अगर आपकी, आपको ये अच्छा लगा है ये ट्रिक तो प्लीज़ आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर ज़रूर बताइएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न है शिव सिंह सरोज का प्रकाशन वर्ष क्या है? तो शिव सिंह सरोज ये शिव सिंह सेंगर का ग्रंथ है, देखना साहित्य इतिहास ग्रंथ है, और ये हिंदी भाषा में लिखा गया प्रथम साहित्य इतिहास ग्रंथ माना जाता है। बहुत ही महत्वपूर्ण है और इसको लिखने के लिए कालिदास त्रिवेदी की रचना रही कालिदास हजारा, उस आधारभूत ग्रंथ को लिया गया है। ये इंपॉर्टेंट बात है। तो इसका जो प्रकाशन वर्ष है वो है अठारह सौ तिरासी। तो विकल्प नंबर जो बी है वो बिल्कुल सही आंसर इसका हो जाएगा। हालांकि अठारह सौ तिहत्तर में एक आती है और देखना जो भाषा, जो महेश दत्त शुक्ल की रही, ठीक है, उसको भी आपने याद रख लेना है, महेश दत्त शुक्ल। हालांकि उसको हम काव्य संग्रह ही कहते हैं, एक काव्य संग्रह नहीं सॉरी, एक कवि वृत्त ही उसको कहा जाता है, महेश दत्त की शुक्ल की भाषा काव्य संग्रह, उसको आपने याद रख लेना है। इसके अलावा 1888 में the modern vernacular literature of Hindustan रहा, इसको आप याद रखिए। और 1913 में कौन सा साहित्य इतिहास ग्रंथ लिखा गया था, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है, अगर आपको पता है तो आप ये भी बता सकते हैं। और थोड़ा सा मैं हिंट आपको दे दूं कि उसमें सबसे ज्यादा कवियों को स्थान दिया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न है, कविता कौमुदी किसकी रचना है? ये जो कविता कौमुदी है ये भी एक बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है। इसमें आठ भाषाओं, ग्राम गीतों वगैरह का जो जिक्र मिलता है आठ भाषाओं में, तो ये किसकी रचना है? ये है त्रिलोचन, सॉरी जो राम नरेश त्रिपाठी हैं, इसकी ये रचना है। तो इसको आपने याद रख लेना है। और नीचे के जितने भी नाम हैं, इन नामों में भी अगर कुछ चीजें इन्होंने लिखी हैं तो ये भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं कि क्या-क्या चीजें हैं। श्याम सुंदर दास के जो इतिहास परक ग्रंथ हैं या जो भाषा परक ग्रंथ हैं वो बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है, उनको एग्जाम में जरूर पूछा जाता है। आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी, मोस्ट इंपॉर्टेंट रचना है, देखना, उसको याद रखिए आप, वो जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न कौन सा है। यहां पर है, हिंदू बोले डोर की डोर ही निकार, छोटे तरु का भब की मार पंक्ति के रचयिता कौन है? तो एक चीज आपने नोटिस की होगी, देखना जितने भी यहां पर नाम हैं लिखे हुए, इन सब की पंक्तियां बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण हैं और ये एग्जाम में पूछी जाती हैं। लेकिन अगर आपने पीछे के दो तीन पेपर देखे होंगे, खासकर LT TET, LT commission और पीजीटी के, तो आदिकाल के जो सबसे महत्वपूर्ण रचनाकार हैं देखिए वो विद्यापति हैं और उनकी पंक्तियां जरूर पूछी जाती हैं। और खुसरो का सामान्य परिचय वो आपको जरूर पेपर में मिलता है, इसलिए उसको आपने जरूर देखना है एग्जाम में जाने से पहले। विद्यापति की ये पंक्ति हो जाएगी। इसके अलावा कबीर की पंक्तियां भी महत्वपूर्ण हैं, दादू की पंक्तियां भी महत्वपूर्ण हैं और खुसरो की पंक्तियां भी जरूरी हैं। तो जो जो इनकी मुख्य मुख्य पंक्तियां हैं, एटलीस्ट आप एक आध बार इनको जरूर पढ़ के जरूर जाइएगा, क्योंकि हर एक परीक्षा में आदिकाल से इनकी पंक्तियां जरूर बनती हैं। तो ये हो गया पांचवां प्रश्न। अगला प्रश्न देखते हैं, इसके बाद है देखिए स्वयंभू का समय क्या है। तो ये प्रश्न आसान सा क्वेश्चन है, सात सौ तिरासी माने आपका आठवीं शताब्दी इसका समय रहा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न क्या है। यहां पर है अपभ्रंश भाषा का प्रथम रास काव्य कौन सा है। देखिए अपभ्रंश का प्रथम रास काव्य यहां पर पूछा गया है, तो ये जिनदत्त सूरी की रचना है उपदेश रसायन रास। इसको हम क्या मानते हैं, अपभ्रंश भाषा का प्रथम रास काव्य मानते हैं और ये जैन परंपरा का भी प्रथम ग्रंथ माना जाता है। इस बात को भी आपने यहां पर ध्यान में रखना है। उपदेश रसायन रास किसकी रचना है, जिनदत्त सूरी की है। पंच पांडव चरित्र रास किसकी रचना है, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण ग्रंथ है ये संदेश रासक भी और भरतेश्वर बाहुबली रास भी। यहाँ पर भरतेश्वर थोड़ा सा अलग हो गया, देखना ये इस तरीके आ जाएगा, ये आप ये याद रखना है इसको।
सारी ही महत्वपूर्ण है। चलिए, बहुत सारे प्रश्न मैंने आपके लिए ही कर दिए कि आप कमेंट सेक्शन में जाकर बताइए। हालांकि ये आपके लिए अच्छा है, अगर आप बताते हैं तो बहुत बढ़िया है, लेकिन पंच पांडव चरित्रा जो है शालिभद्र सूरी द्वितीय की रचना है और ये और ये ऐतिहासिकता के आधार पर महत्वपूर्ण है, इसको आपने याद रख लेना है। संदेश रासक, चलिए ये तो आपको बताना ही पड़ेगा, ये आसान सा क्वेश्चन है और ये किस प्रकार का काव्य है ये भी आप कमेंट सेक्शन में जाकर बता सकते हैं, क्योंकि इस प्रश्न को पीछे वाले पेपर में भी पूछा गया था, तो महत्वपूर्ण है ये वाला ग्रंथ भी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिद्धों में सबसे ऊंचा स्थान किसका माना जाता है? अब देखिए, सिद्ध टोटल रहे चौरासी, लेकिन चौरासी के चौरासी कभी भी नहीं पूछे जाते। आपको सिंपली चार या पांच सिद्धों के नाम ही पता होने चाहिए और उन्हीं से रिलेटेड प्रश्न आपको पूछे जाते हैं। तो सबसे पुराने अगर पूछा होता तो सरहप्पा होता, लेकिन यहां पर सबसे ऊंचा स्थान था तो वो लुईपा का था। लुईपा जो है सबसे ऊंचा स्थान इनका रहा और उड़ीसा के राजा जो दारिकप्पा थे वो इनके क्या हो गए थे, शिष्य हो गए थे, वो इनकी महानता को देख के। कणहप्पा जो थे ये पढ़ने मतलब पांडित्य में बेजोड़ थे। राहुल सांकृत्यायन ने माना कि कवित्व और पांडित्य में ये बेजोड़ रहे। शबरप्पा जो है ये सरहप्पा के शिष्य थे। शबरों की तरह वेशभूषा रखने से इनका नाम शबरप्पा पड़ा। और सिद्धों में अगर किसी ने दृष्टिकूट पद या दोहरे अर्थ जिनके निकलते हों, जिनको हम चर्या गीत कहते हैं, उनकी रचना इन्होंने की है। जो अनुष्ठानों इत्यादि के समय में जो गीत गाए जाते हैं उनको चर्या गीत कहते हैं और इनके दोहरे अर्थ निकलते हैं, इसलिए इनको दृष्टिकूट भी कहा जाता है। तो अगर इस तरीके से प्रश्न बनता है कि सिद्धों में दृष्टिकूट पद किसने रचे, तो फिर शबरप्पा का नाम जो इसमें लिया जाएगा। तो ये थे आपके जो प्रमुख सिद्ध, यही हैं देखना। इसके बाहर एक दो नाम हो सकते हैं, जैसे विरूपा आ जाएगा, ढोम्बीपा आ जाएगा, जलंधरपा आ जाएगा, वो इतने ज़्यादा जरूरी नहीं है, लेकिन फिर भी आपको ये चार जो हैं ये ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इनको थोड़ा अच्छे तरीके से देखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहां पर है देवसेन ने किस साहित्य की रचना की है। देवसेन ने जो अपभ्रंश साहित्य की रचना की है देखना, और इसने श्रावकाचार नामक जो ग्रंथ लिखा था, जो हिंदी का प्रथम ग्रंथ माना जाता है, इसको आप याद रखिएगा, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और 950 छंदों में रचित है ये, इसको भी आप याद रख लीजिएगा। श्रावक धर्म का इसमें वर्णन है, देवसेन की ये रचना रहेगी, ठीक है, इसको आपने याद रख लेना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न क्या है, गुरु महिमा इंद्रिय निग्रह वैराग्य का वर्णन यह किसमें मिलता है? तो ये जो सारी चीजें मिलती हैं हमें, ये हमें मिलता है नाथ साहित्य में। इसको आपने याद रख लेना है कि गुरु महिमा, इंद्रिय निग्रह और वैराग्य का जो वर्णन है ये किसमें है, नाथपंथियों में देखने को मिलता है, इसलिए नाथ साहित्य भी बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है आपके आदिकाल में। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार गोरखनाथ का समय क्या है? तो गोरखनाथ का जो समय रहा है ये बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। अलग अलग विद्वानों ने इसका समय जो है वो अलग अलग तरीके से माना है। आपको यहां पर ध्यान रख लेना है कि शुक्ल के अनुसार इसका जो समय था वो था तेरहवीं शती। राहुल सांकृत्यायन और जो आपका हजारी प्रसाद द्विवेदी है उन्होंने नौवीं शती माना था। ग्यारहवीं शती पीतम्बर दत्त बड़थवाल ने माना है और चौदहवीं शती किसी ने भी नहीं माना था। तो ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न हो सकता है आपको पूछा जाए, इसको आपने याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला क्या है।
अगला प्रश्न रासो साहित्य से ही रखा गया है। देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि आल्हा उदल दो सरदारों की जो वीरता का वर्णन है यह किस ग्रंथ में मिलता है? तो ये हम सब लोग जानते हैं परमाल रासो जो जगनिक की रचना रही है, देखना इसे आल्हा खंड के नाम से भी जाना जाता है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने इसको आल्हा खंड ही माना है। और आल्हा क्या है? ये एक प्रकार का लोकगीत है या फिर जिसको हम कहते हैं कि गीत है, और जो वर्षा ऋतु में कहाँ पर उत्तर प्रदेश में खासकर जो बैसवाड़ा नामक स्थान रहा है उसके आसपास गाया जाता है। तो बहुत ही महत्वपूर्ण है आल्हा उदल नामक जो दो वीर सरदारों की कथा, इसको आपने याद रख लेना है। परमाल रासो जगनी की रचना जिसका अन्य नाम है आल्हा खंड। खुमान रासो दलपति विजय की रचना है और विजयपाल रासो नला सिंह भाट की रचना है। बीसलदेव रासो नरपति नाला की रचना है। ठीक है, इसको भी आप यहाँ पर याद रखेंगे, महत्वपूर्ण है ये वाली रचना भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? अगला प्रश्न है विद्यापति कहाँ के शासक के आश्रय में थे? तो विद्यापति देखिए ये थे तिरहुत के शासक कीर्ति सिंह और शिव सिंह के दरबार में ये रहे थे, और साथ ही साथ राजा गणेश्वर वो भी माने जाते हैं कि वो इनके आश्रयदाता रहे हैं। तो ये प्रश्न भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, कई बार इसको भी परीक्षा में पूछा जाता है कि विद्यापति के आश्रयदाता कौन रहे हैं। शिव सिंह के लिए इसने कीर्ति पताका लिखी थी और जो आपका कीर्ति सिंह था उसके लिए इसने कीर्ति लता की रचना जो है भृंग भृंगी संवाद में की थी। अब आपके लिए प्रश्न ये है कि भृंग भृंगी संवाद क्या होता है, ये आप मुझे बता सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है किस रचना के आधार पर पृथ्वीराज रासो को अप्रमाणिक घोषित किया गया है? तो देखिए पृथ्वीराज रासो को जो अप्रमाणिक घोषित किया था वो किया था पृथ्वीराज विजय के आधार पर सन 1875 में। सबसे पहले किसने किया था ये? डॉक्टर बूलर ने किया था, वो भी आपको याद रखना है, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है। हिंदी साहित्य में सबसे बड़ा नाम जो इसको पूरे के पूरा ग्रंथ को जाली ग्रंथ बताते हैं वो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल, जिसके चलते शुक्ल को आलोचना का सामना भी करना पड़ा था, क्योंकि एक तरफ जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जो है आदिकाल को वीरगाथा काल नाम जो है रासो साहित्य के आधार पर ही कहते हैं, दूसरी तरफ उन्होंने रासो की रचनाओं को ही असंदिग्ध संदिग्ध रचना कह डाला। ठीक है, और ये पृथ्वीराज रासो को ही इन्होंने बोला कि ये क्या है, अप्रमाणिक या पूरा का पूरा ग्रंथ जाली है। तो ध्यान रख लेना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है देखना आपका शुक्ल का। इसके अलावा जो हजारी प्रसाद द्विवेदी थे उसने इसको अर्ध प्रमाणिक माना है और श्याम सुंदर दास ने इसको बिल्कुल प्रमाणिक ही माना है। तो ये तीन नाम है, बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन बूलर ने सबसे पहले इसको अप्रमाणिक घोषित किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए यहाँ पर पद्मावत में कितने खंड हैं। पहली चीज आपको याद रख लेना है कि पद्मावत में सर्गों को क्या नाम दिया गया है, खंड दिया गया है। जिस तरीके से पृथ्वीराज रासो में सर्गों को समय कहा गया है, यहाँ पर पद्मावत में खंड कहा गया है, तो सत्तावन इसमें खंड रहे हैं। और इसका सबसे श्रेष्ठ जो खंड माना जाता है देखिए वो तीसवां खंड माना जाता है, जो नागमती वियोग खंड है, जिसे हिंदी साहित्य की अनुपम निधि भी माना जाता है। बहुत ही जरूरी है देखना ये वाला प्रश्न, इसको भी कई बार पूछा जाता है, तो इसको भी आप यहाँ पर याद रख सकते हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न है, अमीर खुसरो के गुरु का नाम क्या था? तो मैंने पहले भी कहा कि अमीर खुसरो का सामान्य परिचय आपको जरूर पूछा जा सकता है। तो यहाँ पर इनका जो, इनका जो गुरु थे देखिए वो कौन थे? वो थे जो आपका निज़ामुद्दीन औलिया। बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है देखना, निज़ामुद्दीन औलिया। और माना यह जाता है कि इनसे ये विशेष लगाव था इनको और बहुत ही ज़्यादा स्नेह था और इनके वियोग में ये नहीं रह पाए और इनकी मृत्यु के पश्चात ही माना जाता है कि कुछ टाइम बाद इनकी भी मृत्यु हो गई थी, निज़ामुद्दीन औलिया। और इसके लिए उन्होंने एक पंक्ति कही है जो हमेशा पूछी जाती है देखना कि गोरी सोवे सेज पर मुख पर डारे केस, चल खुसरो घर आपने रैन भई चहुं देश। और जो निज़ामुद्दीन औलिया थे ये भी इससे बहुत ज़्यादा प्रेम करते थे और ये बोलते रहते थे कि अगर मुझसे ऊपर या अल्लाह ने ये पूछा कि भाई तेरी उपलब्धि क्या है तो मैं खुसरो को आगे कर दूंगा, इस तरीके से इन्होंने कहा था। ठीक है, तो ये चीज़ भी आप इसके बारे में याद रखिए। और इसके पिता थे सैफुद्दीन महमूद, जो यहाँ पर लिखा है देखिए, ये खुसरो के पिता थे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। भक्ति आंदोलन भारतीय चिंतन धारा का स्वाभाविक विकास है, ये प्रश्न बार बार पूछा जाता रहता है, तो ये हो जाएगा हजारी प्रसाद द्विवेदी का, इनमें से कोई भी नहीं है। शुक्ल ने क्या बोला था? शुक्ल ने कहा था कि आपका क्या रहा कि ये जो है इस्लामी आक्रमण की प्रतिक्रिया है। ठीक है, बाबू गुलाब राय ने भी शुक्ल के ही कथन को आगे बढ़ाया। इसने बोला कि ऐसी स्थिति में जब एक निराश और हताश व्यक्ति होता है तो उसके पास दो ही तरीके होते हैं, या वो आध्यात्मिकता की ओर चला जाए या फिर वो ऐश्वर्य में डूब जाए। लेकिन भक्तिकालीन लेखकों ने क्या किया, उन्होंने आध्यात्मिकता की ओर जाना सही समझा और इस तरीके से भक्ति का आविर्भाव जो है हुआ है। तो ये बाबू गुलाब राय ने कहा है और रामविलास शर्मा ने इसको जातीय और जनवादी आंदोलन कहा है। ये बात भी आप यहाँ पर ध्यान रखिए। साथ ही साथ इन्होंने इसको लोक जागरण भी माना है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, यह है किस कवि को भाषा का डिक्टेटर कहा जाता है? तो ये हम सब लोग जानते हैं कबीर को भाषा का डिक्टेटर कहा जाता है। और ये किसने कहा था? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने ही कहा है, क्योंकि इन्होंने बोला था कि भाषा पर कबीर का जबरदस्त अधिकार था और ये वाणी के डिक्टेटर हैं। ये इनकी पूरी लाइन थी। और ये जो प्रश्न है देखना एलटी टेट और lt commission वालों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं, क्योंकि ऐसे ही प्रश्न आपको मिलेंगे, बिल्कुल बेसिक बेसिक चीज़ें ही आपको वहां पर रहने वाली हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला है देखिए, रतन खान और भक्ति विवेक किसकी रचनाओं के नाम है? तो ये जो रचनाएं हैं ये है मलूक दास की रचनाएं, इंपॉर्टेंट है। अक्षर अनन्य ने योग साधना और वेदांत दर्शन पर ज़्यादातर लिखा है, ये भी इंपॉर्टेंट है। और ये छत्रसाल के गुरु थे, ये भी ध्यान रखने वाली बात है इसके बारे में। सुंदरदास जो है ये जो हमारे संत कवि रहे हैं इनमें सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे थे, साक्षर माने जाते हैं, इसको भी आप याद रखिए। और देश के अलग अलग भागों पर इसने अलग अलग पंक्तियां कही हैं। लास्ट टाइम भी आपको सुंदरदास की पंक्ति पूछी गई देखी पूछी गई थी और इस बार भी हो सकता है यहाँ से प्रश्न आपको बन जाए। हरिदास निरंजनी, इन्होंने निरंजनी संप्रदाय चलाया था, ये भी आपके प्रमुख संत कवियों में से एक माने जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहां पर, कौन सा संत कवि जो है वो नहीं है? सिंपल सा प्रश्न पूछा गया देखिए, तो यहां पर आपको बताना है देखिए जो संत कवि इनमें से नहीं है वो थे ध्रुवदास। ध्रुवदास जो है ये सगुण भक्ति के अंतर्गत आने वाले कवि हैं और ये कृष्ण काव्य के अंतर्गत आने वाले हैं। इसमें आपने मुझे बताना है कि ये किस संप्रदाय के अंतर्गत आते हैं ध्रुवदास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंदू पूजे देहरा मुसलमान मसीद, यह पंक्ति किसकी है? तो ये पंक्ति है नामदेव की, इसको आप याद रखिए, ये पंक्ति भी बार बार पूछी जाती है एग्जाम में, देखना, ठीक है, ध्यान रखना है इसको। और बाकी रचनाकारों की पंक्तियां भी आपको देखनी है क्योंकि पंक्तियां तो कहीं से भी पूछी जा सकती हैं। किसने अपने काव्य में कबीर शब्द का प्रयोग बहुत बार किया है? तो ये किया था दादू दयाल ने, और इसीलिए इनको दादू का अनुयायी भी माना जाता है। और दादू दयाल ने हालांकि अपना एक अलग मत आगे चलाया, वो था दादू पंथ, या जिसको बाद में ब्रह्म संप्रदाय या परम ब्रह्म संप्रदाय के नाम से भी जाना गया है, ठीक है। तो इन्होंने कबीर शब्द का इस्तेमाल ज़्यादा किया था। रैदास ने चमार शब्द का ज़्यादा किया है, देखना, ये भी आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना ईश्वरदास की है? तो यहां पर देखिए ईश्वरदास की जो रचना है वो थी सत्यवती कथा, केवल एक। अब यहां पर देखिए थोड़ा सा कंफ्यूजन था, इनकी भारत हरण नहीं है, इनकी थी भरत मिलाप, ये आपको याद रख लेना है, भरत मिलाप। दूसरी थी अंगद का पांव, अंगद का पांव नहीं थी, इनका था अंगद पैज। इस तरीके से आपको याद रखना है। अब सवाल ये उठता है कि ये जो भारत हरण है और अंगद पैज है, सॉरी अंगद का पांव है, ये किसकी है? अंगद का पांव जो है ये श्रीलाल शुक्ल का एक निबंध है और भारत हरण जो है ये एक नाटक है देवकी नंदन त्रिपाठी का। अगर मैं इसमें थोड़ा सा गलत हूं तो आप मुझे कमेंट करके बता भी सकते हैं, करेक्ट भी कर सकते हैं, लेकिन जहां तक मुझे ध्यान है ये दो रचनाएं इनकी ही हैं, ठीक है। सत्यवती कथा जो है ये इसका सूफी प्रेमाख्यानक काव्य है और इसको हजारी प्रसाद द्विवेदी ने हिंदी का प्रथम सूफी प्रेमाख्यानक काव्य माना है। लेकिन आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने सत्यवती कथा या फिर जो आपका ईश्वरदास है उसको भक्ति की किसी भी धारा में स्थान नहीं दिया था। और यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि इसने सूफी काव्य तो लिखा, लेकिन साथ ही साथ ये सगुण भक्ति राम काव्य के अंतर्गत भी आता है, जहां पर इसने अंगद पैज और भरत मिलाप नामक दो रचनाएं भी रची हैं। तो ये हो गया हमारा तेईसवां क्वेश्चन। अगला प्रश्न देखते हैं। हमारा आज का अगला प्रश्न देखिए, धर्म की रसात्मक अनुभूति ही भक्ति है। तो रसात्मकम हो गया यहाँ पर, धर्म की रसात्मक है, ये रा हो गया है, इसको आप ठीक कर लीजिएगा। तो ये जो कथन है देखिए, ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल का कथन है। तो इन्होंने कहा था कि धर्म की रसात्मक अनुभूति ही भक्ति है। इसके साथ ही साथ इन्होंने श्रद्धा और प्रेम के योग का नाम ही भक्ति माना है। इस वाले कथन को भी आप यहाँ पर याद रखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, क्योंकि ये कथन भी बहुत बार पूछा जाता है और कई बार कहा जाता है कि श्रद्धा और प्रेम के योग को शुक्ल ने क्या कहा है, तो भक्ति कहा है। ये बात आपको यहाँ ध्यान में रखनी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है देखिए, अंग्रेजों के द्वीप का वर्णन किस रचना में मिलता है?
तो जो सूफी प्रेमाख्यानक काव्य के अंतर्गत चित्रावली नामक रचना है, देखिए इसमें अंग्रेजों के द्वीप का वर्णन आता है। ना सिर्फ अंग्रेजों के द्वीपों का, बल्कि आप देखेंगे इस्तांबुल हो गया आपका, जो ये रूस हो गया, आपके कुछ दूसरी जो कंट्रीज हैं वहां पर श्रीलंका हो गया, सिंहल जिसको हम कहते हैं, उन द्वीपों का वर्णन भी इस रचना में मिलता है। ये याद रखने के लिए सिंपल ऐसे ही है, क्योंकि जो चित्रावली है इसका नायक ही कौन था, विदेशी था। तो यहीं से याद रख लेना कि विदेशी द्वीपों का वर्णन जो है ये इसमें ही मिलेगा। सुजान कुमार जो धरणीधर पंवार का पुत्र रहा, देखना नेपाल के राजा थे, और उनकी और जो चित्रावली है उसकी ये प्रेम कथा बताई गई है। इसको भी कई बार पूछा जाता है कि सुजान कुमार जो है वो किस प्रेमाख्यानक का नायक है, तो ये चित्रावली हो जाएगा। 1613 की रचना है, देखना उस्मान की रचना है, और उस्मान ने चित्रावली से श्रेष्ठ रचना करने की चुनौती दे डाली थी। और इसमें कितनी चौपाइयों के बाद एक दोहा रखने की परंपरा थी, तो यहां पर सात चौपाइयों के बाद एक दोहा रखने की परंपरा भी इस रचना में ही हमें मिलती है। इस बात को भी आपने याद रखना है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। और शुक्ल ने इसको बोला था कि ये पूरी की पूरी क्या है जो आपका जायसी के अनुकरण पर लिखी गई है या पद्मावत के आधार पर ही इस रचना को इसने लिखा था, क्योंकि उसमें भी सात चौपाइयों के बाद एक दोहा रखा गया है। और अब आपके लिए एक प्रश्न ये है कि जो आपका सूफी प्रेमाख्यानक काव्य है उसमें कितनी चौपाइयों के बाद दोहा मिलता है, ठीक है, इसको आपने बताना है। अब बात अगर हम करें मधुमालती की, तो मधुमालती जो रही है देखना, ये बहुपत्नीवाद का विरोध करने वाली रचना है। एंड इसमें दो प्रेमाख्यान, जो दो प्रेम कथाएं हैं वो समानांतर रूप से चलती है। एक तो है मनोहर और मधुमालती की, दूसरी है तारा और प्रेमा की, ठीक है, तारा और प्रेमा की कथा भी इसमें चलती रहती है। छिथाई वार्ता नारायण दास की रचना है और रस रतन पुहकर कवि की रचना है, इनको भी आप थोड़ा सा जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखिए आलवारों ने किसकी उपासना की है? तो आलवारों ने जो उपासना की उन्होंने राम की भी उपासना की और कृष्ण के भी ये उपासक थे। कहने का मतलब है कि आलवार कौन कहलाए, जो आपके वैष्णव थे वही क्या कहलाए, आपके आलवार संत कहलाए। इनकी संख्या थी बारह और इनकी भाषा थी तमिल, ये भी आपको याद रख लेना है। और इनका संबंध कहाँ से था, केरल प्रांत से इनका संबंध रहा है। यही प्रश्न इनसे पूछे जाते हैं। आलवार का मतलब अगर आपको पूछा जाए तो आलवार का मतलब होता है ईश्वर में रमा हुआ या ईश्वर में डूबा हुआ। यह प्रश्न भी इंपॉर्टेंट है। तो ये तो बात होगी आलवार संतों की। अब आपके लिए एक प्रश्न यहां पर फिर से है, ये जो आलवार थे मूल रूप से ये क्या रहे हैं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न है, तुलसीदास का संबंध किस संप्रदाय से माना जाता है? अब देखिए हमारे पास चार प्रमुख संप्रदाय थे, श्री, ब्रह्म, रुद्र और निम्बारक संप्रदाय। तो इन चारों संप्रदायों में एक ही संप्रदाय ऐसा है जो राम काव्य से संबंधित है और वो था आपका श्री संप्रदाय। इसीलिए आपको याद रख लेना है कि जो तुलसीदास रहे वो भी इसी संप्रदाय से संबंधित माने जाते हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण है। और यहां से आपको एक प्रश्न और भी बनता है कि जो तीन बड़े संप्रदाय रहे, जो प्रमुख भक्ति के संप्रदाय माने जाते हैं, अगर वो कृष्ण भक्ति से संबंधित थे तो स्वाभाविक बात है कि हिंदी साहित्य में जो भक्ति काल, भक्ति में जो कृष्ण भक्ति परंपरा है उसकी जो परंपरा सबसे लंबी और समृद्ध परंपरा मानी जाती है। ये प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है। जबकि राम काव्य में सिर्फ और सिर्फ तुलसीदास का ही नाम मिलता है, बाकी नाम इतने महत्वपूर्ण नहीं है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या है। अगला प्रश्न है, तुलसीदास की कौन सी रचना जो है वो मुक्तक काव्य है? तो यहां पर देखना इनके जो मुक्तक काव्य हैं वो गीतावली भी है और बरवे रामायण भी है, जबकि रामलला नहचो इनका प्रबंध काव्य है। तो ये प्रश्न थोड़ा सा गलत हो गया है, गलत तो नहीं हो गया, मतलब इसको कूट में पूछा जा सकता था कि एक और तीन क्या है, मुक्तक काव्य है, रामलला नहचू जो है इसका छोटा सा प्रबंध काव्य माना जाता है, इसको आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, काव्य कल्पद्रुम किसकी रचना है? तो देखिए काव्य कल्पद्रुम जो रचना है ये थी सेनापति की रचना, जो रीतिकालीन कवि है। हमारा आज का आखिरी क्वेश्चन कौन सा है? तो ये रहेगा हनुमान नाटक की रचना किसने की है? तो हनुमान नाटक जो लिखा था, देखिए ये लिखा था आपका जो हृदय राम रहे हैं इन्होंने। तो जो आपके रायमल पांडे हैं इन्होंने भी आपकी एक रचना महत्वपूर्ण रची थी, देखना, जो आपके राम काव्य से संबंधित है, क्योंकि इसको भी कई बार पूछा जाता है, तो इसको भी आप एक बार जरूर देखिए कि कौन सी रचना जो है वो इनकी रही है, चाहे वो रायमल पांडे हो गया या फिर आपका लालदास हो गया। लालदास की तो खैर अवध विलास थी, क्योंकि जो रायमल जी पांडे रहे हैं इनकी रचना बिल्कुल इसी तरीके की थी। इन्होंने लिखा हनुमान नाटक और उन्होंने लिखा था हनुम चरित्र, उसको याद रखना है देखिए। एंड कपूर चंद्रिका ने तो रामायण कथा ही लिखी थी, ये आपने याद रखना है। तो ये थे आज के थर्टी क्वेश्चंस। आई होप कि आपने इन तीस प्रश्नों से कम से कम सौ प्रश्न तो जरूर सीखे होंगे। अगर आपने इतने प्रश्न नहीं बनाए हैं तो मैं समझता हूं कि आपको अभी और ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। और अगर आप सब लोगों को हमारा ये प्रयास अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ताकि आपकी और मेरी तरह बहुत सारे स्टूडेंट हैं जिनको ज़रूरत है इस तरीके के वीडियोज़ की, इस तरीके के लेक्चर की, तो उनके लिए भी सहायता हो जाएगी। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों, जल्द मुलाकात होगी, अपना अगला पार्ट लेके हम आएंगे। तो तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत, इंकलाब जिंदाबाद।